अस्सलाम guys, hope you are doing well. This is Ahmed nftwala. इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि Phantom Wallet को किस तरह से क्रिएट किया जाता है। जिस तरह मैंने पहले दो वीडियो बना चुका हूं wallet पे, एक metamask पर और एक ट्रस्ट wallet पर। आपको पता है जो metamask wallet है वो एथेरियम ब्लॉकचेन के लिए है। जो ट्रस्ट wallet पे मैंने वीडियो बनाई थी उसमें मैंने आपको बताया था कि इस wallet में आप मुख्तलिफ क्रिप्टो करेंसीज स्टोर कर सकते हैं, बिटकॉइन भी कर सकते हैं, एथेरियम भी कर सकते हैं, solana भी कर सकते हैं, BNB भी कर सकते हैं। लेकिन जो Phantom Wallet है वो Solana Blockchain के लिए है और वो solana को सपोर्ट करता है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन पर क्लिक कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक टाइमली पहुंचती रहे। अच्छा, यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको OpenSea की वेबसाइट पर लेकर आया हूँ ताकि आपको यहाँ से मैं थोड़ा सा गाइड कर सकूँ कि कहाँ पर इस्तेमाल होगा wallet. यहाँ पर देखें, wallet पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखें Phantom Wallet आ रहा है और साथ देखें solana लिखा है। इट्स मीन ये Solana Blockchain को सपोर्ट करता है और solana जो टोकन है उनको सपोर्ट करता है। अब यहाँ पर आएँ, गो टू रैंकिंग, यहाँ पर आकर देखें ऑल चेन। एथेरियम के लिए metamask wallet है, अब solana के लिए Phantom Wallet है जिसमें मैं वीडियो बना रहा हूँ। पॉलीगॉन के लिए भी metamask wallet चल जाता है और लास्ट पर है क्लेटन। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि क्लेटन wallet किस तरह से इंस्टॉल किया जाता है और इसको किस तरह से यूज़ करते हैं। अभी आप गूगल पर आ जाएं, गूगल पर आकर लिखें Phantom Wallet, तो आपने इस लिंक पर क्लिक करना है क्रोम एक्सटेंशन पर। जिस तरह metamask की एक्सटेंशन इंस्टॉल हुई थी सेम इसी तरह Phantom Wallet की भी एक्सटेंशन को इंस्टॉल करेंगे। यहाँ पर ऐड टू क्रोम करें, ऐड एक्सटेंशन पर क्लिक कर दें। जैसे ही ये कंप्लीट हुआ तो हमारे सामने एक नई विंडो ओपन हो गई। हमने इसकी एक्सटेंशन पर क्लिक किया तो यहाँ पर हमारे पास दो ऑप्शन आ गई, क्रिएट अ न्यू wallet और I already have a wallet. तो हम क्लिक करेंगे create a new wallet. Same as usual, जिस तरह हमने metamask के लिए पहले पासवर्ड सेट किया था उसके बाद सीक्रेट फ्रेजेस आई थी, सेम इसी तरह हम यहाँ पर अपना पासवर्ड सेट करेंगे। उसके बाद कंटिन्यू करें। अब यहाँ पर देखें कि आपको पता है कि अब यहाँ पर सीक्रेट फ्रेजेस आ गई हैं। आपने हमेशा की तरह इसको सेव कर लेना है। रिकमेंडेड यही है कि आप इसको हार्ड कॉपी में सेव करें, मोबाइल में या लैपटॉप में इसकी सॉफ्ट कॉपी हरगिज़ ना रखें, क्योंकि जब भी कोई साइबर अटैक होगा तो वहाँ से किसी को भी सीक्रेट फ्रेजेस मिल सकते हैं और अगर किसी के हाथ सीक्रेट फ्रेजेस लग गए तो आपके wallet की तमाम एक्सेस अगले बंदा के पास जा सकती है। यहाँ पर कंटिन्यू करें, फिनिश करें। उसके बाद आ जाना है आपने I already have a wallet, ठीक है। अब यहाँ पर जो हमारे सीक्रेट फ्रेजेस थे हमने वो ऐड करने हैं।
अब देखें जैसे ही हमने सीक्रेट फ्रेजेस पर कंटिन्यू किया तो हमारे सामने ये विंडो ओपन हो गई। यहाँ पर बता रहा है कि सक्सेसफुली जो है हमारा wallet क्रिएट हो चुका है। यहाँ पर हम डिपॉजिट भी कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखें ये solana को सपोर्ट कर रहा है। अच्छा, उसके बाद सेम जिस तरह metamask में हम एक ही wallet के अंदर मल्टीपल अकाउंट बना सकते हैं, इसी तरह हम इसमें भी नया अकाउंट बना सकते हैं। देखें जैसे ही क्लिक किया तो wallet 2 बन गया, ठीक है। ये हमारा wallet नंबर 1 था, ये wallet नंबर 2 है। अगर मैं ऐड wallet करता हूँ तो एक तीसरा बन जाएगा, ठीक है। क्रिएट अ न्यू wallet, अब देखें ये तीसरा बन गया। तो देखें इन wallet को इस्तेमाल करना बहुत ही सिंपल है और इसमें कोई डिफ़िकल्टीज भी नहीं है। अब यहाँ पर जो भी हमारा बता रहा है कलेक्टिबल्स, जो भी हमारे एसेट्स होंगे वो हमें यहाँ पर शो करेगा, ठीक है। उसके बाद आप इसको स्वैप भी कर सकते हैं, यानी कन्वर्ट कर सकते हैं। solana में मुख्तलिफ टोकन्स हैं जिनको आप कन्वर्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आपकी रिसेंट एक्टिविटी बता रहा है, अगर आपकी कोई भी एक्टिविटी है, कोई भी ट्रांजैक्शन की है तो आपको यहाँ पर शो होगी, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर डिस्प्ले लैंग्वेज है, इंग्लिश बता रहा है जो बाय डिफ़ॉल्ट होती है। उसके बाद एड्रेस बुक है, यहाँ पे हमने कोई भी एड्रेस सेव नहीं किया। उसके बाद ट्रस्टेड ऐप, जिस वेबसाइट के साथ या जिस मार्केट प्लेस के साथ हमारा wallet कॉन्फ़िगर हुआ होगा तो वो यहाँ पर हमें शो करेगा। चेंज नेटवर्क, अब ये मेन नेट बता रहा है। आपको पता है कि हर ब्लॉकचेन का एक टेस्ट नेट भी होता है, ठीक है। तो यहाँ पर इनका अपना टेस्ट नेट dot solana dot com है। अगर हम टेस्ट नेट पर काम कर रहे होंगे तो हम इस पर क्लिक करेंगे। अभी के लिए हम मेन नेट सेलेक्ट कर लेते हैं और प्रेफर्ड एक्सप्लोरर है। solana स्कैन है, आपको पता है जिस तरह एथीरियम का हम यूज़ करते थे ईथर स्कैन, इसी तरह इनका भी है। अब यहाँ पर एक्सपोर्ट प्राइवेट की भी है, ठीक है। जिस तरह metamask की भी प्राइवेट की थी इसी तरह इसकी भी प्राइवेट की है। यहाँ पर शो सीक्रेट फ्रेजेस हम वो भी देख सकते हैं। यहाँ पर देखें इसने हमें सारे शो कर दी हैं सीक्रेट फ्रेजेस। हमने इनको हमेशा संभाल कर रखना है। अगर ये किसी के हाथ चले गए तो हमारे wallet में जितने भी एसिड होंगे वो सारे ज़ाया हो सकते हैं। अगर आपने किसी से भी solana क्रिप्टो करेंसी मंगानी है तो आपने यहाँ पर आकर अपने wallet एड्रेस पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये कॉपी हो जाएगा और आपने यही एड्रेस उसको भेजना है, कॉपी करके भेजना है, कभी भी लिख कर नहीं भेजना। इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि Phantom Wallet किस तरह से क्रिएट कर सकते हैं। जिस तरह आपने देखा wallet को क्रिएट करना बहुत ही सिंपल है और इसका इस्तेमाल भी बहुत इजी है। मैं उम्मीद करता हूँ ये आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। इस वीडियो से रिलेटेड आपकी कोई भी क्यूरी है तो आप कमेंट सेक्शन में मेरे से पूछ सकते हैं। See you in next video. अल्लाह हाफिज़।